दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग William Blake की एक पोएम को पढ़ेंगे जिसका नाम है the divine image. ये पोएम पब्लिश हुई थी इनके कलेक्शन सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस में 1789 में। इस पोएम में William Blake बोलते हैं कि जब भी इंसान के ऊपर प्रॉब्लम आती है तो वो भगवान के सामने हाथ फैलाता है, वो भगवान से प्रार्थना करता है और चार चीज़ें मांगता है, मर्सी, पिटी, पीस और लव। दया, करुणा, शांति और प्यार। And to these virtues of delight return their thankfulness. और ये जो चीज़ें जिनको वर्च्यूज़ कहा है यहाँ पर, ये जो हमें खुश करती है, डिलाइट करती है, खुशी देती है, इसके बदले में हम भगवान को क्या देते हैं? Return their thankfulness. लोग भगवान को क्या कर देते हैं, बस एक thanks बोल देते हैं इन सब वर्च्यूज़ के रिटर्न में। नेक्स्ट स्टैंजा में पॉइंट बोलते हैं for mercy, pity, peace and love. ये जो चार चीज़ें हैं, मर्सी, पिटी, पीस और लव, ये कुछ और नहीं, is God, खुद भगवान है, और फादर डियर, हमारे पिता। ये चारों क्वालिटीज़ खुद गॉड का ही सिंबल होती है और यही चारों क्वालिटीज़ मर्सी, पिटी, पीस और लव मिलकर इंसान को बनाती हैं। वो इंसान जो भगवान का बच्चा है, his child, his child मतलब भगवान का बच्चा है, एंड केयर, जिसको बहुत केयर के साथ में भगवान ने बनाया था। ये चार क्वालिटीज़ जिस इंसान के अंदर होती है ना, भगवान उसी को अपना बच्चा मानते हैं। For mercy has the human heart, mercy तो इंसान के दिल के लिए होती है। Pity for human face, pity करुणा उसके फेस के लिए, मतलब उसके फेस पर झलकनी चाहिए। और लव, प्यार, and love the human form divine, प्यार तो वो तो उसे सबसे करना चाहिए। और पीस, शांति, वो ह्यूमन ड्रेस की तरह होती है, उसकी ड्रेस की तरह होती है जो उसे हमेशा पहने रखनी चाहिए। अगर ये चार क्वालिटीज़ इंसान के अंदर होती है ना, then every man, हर इंसान, ऑफ एवरी क्लाइम, हर जगह का इंसान, that praise in his distress, वो अपने संकट के दिनों में, बुरे वक्त में अगर भगवान से प्रे करेगा ना, praise to the human form divine, वो इंसान प्रे करता है भगवान की ह्यूमन फॉर्म से, यानी कि भगवान जिसे हमने ह्यूमन फॉर्म दे रखी है, यानी कोई भी गॉड है उसको हमने ह्यूमन फॉर्म ही तो दे रखी है, उसके सामने प्रे करता है इंसान जिसके अंदर लव, मर्सी, पिटी और पीस, ये चार क्वालिटी होती है। And all must love the human form, और सभी को उस ह्यूमन फॉर्म से जिसको भगवान माना जाता है उससे प्यार करना चाहिए। हर किसी को, कोई भी रिलीजन हो, जिसको हमारे रिलीजन के अंदर ह्यूमन फॉर्म में भगवान माना जा रहा है, उसको प्यार करना चाहिए, प्रैक्टिस करना चाहिए। एंड हीदन, हीदन का मतलब होता है a person who does not belong to one of the main world religion, यानी संसार के मुख्य धर्मों से विमुख व्यक्ति, विधर्मी कह सकते हैं जिसको हम, यानी इस चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ता वो तुर्क हो, ज्यू हो या फिर किसी भी धर्म को नहीं मानता हो, यानी विधर्मी भी हो, सभी को ये जान लेना चाहिए कि वेयर मर्सी लव ड्वेल, जहाँ पे प्यार, करुणा, दया, ये सब चीज़ें मिलती है ना, ड्वेल का मतलब मिलती है या रहती है, there God dwelling to, वहाँ भगवान भी रहते हैं, इंसान के अंदर रहते हैं। ज़रूरी नहीं है भगवान तुम्हें अपनी फॉर्म दिखाएं। जिस इंसान के अंदर दया, करुणा, प्यार ये चीज़ें होती है ना, उसके अंदर भी भगवान बसते हैं। बहुत ही खूबसूरत पोएम थी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।